स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपकी अपनी Times Of Knowledge फैमिली में। दोस्तों फाइनली आपका SSC JE का 2019 का पेपर वन का रिजल्ट आ चुका है और यहाँ पर डेट्स भी बता दी गई हैं और रिजल्ट जैसे कि आपके एग्जाम हुई थी आपको पता ही होगा कौन कौन सी डेट्स को हुई थी। हम सीधे कट ऑफ की तरफ बढ़ते हैं आगे और रिजल्ट अभी थोड़ी देर पहले ही यहाँ पर आया है और नॉर्मलाइज होकर सारे Cutoff Marks आपके आए हैं। तो देखिए सिविल इंजीनियरिंग का Cutoff Marks हम देखें तो एस सी का one point one zero one point seven zero है, एस टी का one zero two point six one है, ओ बी सी का one one five point nine three है, ई डब्ल्यू एस का one one two point two eight है, यू आर का one two three point five two है और ओ एच का आपका नाइन टू पॉइंट टू फोर है, एच एच का आपका फाइव फाइव पॉइंट सेवन थ्री है। तो टोटल आपका सिविल इंजीनियरिंग के four thousand seven hundred fifty candidates आपके पेपर टू में यहाँ पर जाने वाले हैं। यहाँ पर इलेक्ट्रिकल की तरफ देखें तो इलेक्ट्रिकल का आपका एस सी का one forty point five nine है, एस टी का one thirty five point eight eight है, ओ बी सी का वन फिफ्टी थ्री पॉइंट टू सिक्स है, ई डब्ल्यू एस का वन फिफ्टी वन पॉइंट जीरो फोर है, यू आर का आपका जनरल का वन फिफ्टी सेवन पॉइंट फोर्टी सेवन है और ओ एच का वन ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू नाइन है, एच एच का नाइन्टी टू पॉइंट फोर नाइन। यहाँ पर टोटल नाइन थर्टी वन कैंडिडेट्स ही अवेलेबल है आपके पेपर टू के लिए। तो यानी कि आपके जिस इस बार वैसे वैकेंसीज जो टेंटेटिव आई थी वो थोड़ी कम थी, इसी कारण से आपके कम कैंडिडेट्स यहाँ पर गए हैं। बट कट ऑफ यहाँ पर कई लोगों ने सोचा था काफ़ी और ज़्यादा बढ़ेगा, जैसे बढ़ता जा रहा है, तो यहाँ पर कट ऑफ थोड़ा सा स्लाइटली कम है अकॉर्डिंग अगर हम सोचा जाए तो, पर फिर भी ये मार्क्स भी काफ़ी होते हैं। यहाँ पर देखिए सीधी बात करूँ तो यहाँ पर एक चीज़ और लिखी है यहाँ पर डेट की, यहाँ पर डेट जो दी है आपकी पेपर टू की, पेपर टू की यहाँ पर डेट जो आपकी आई थी इक्कीस मार्च की, जो ट्वेंटी वन मार्च आपका चल रहा था, क्लैश ऑफ डेट्स हो रही थी, तो यहाँ पर भी डेट लिखी है, बट इस बार पहली बार यहाँ पर टेंटेटिवली, टेंटेटिवली लिखा है, ठीक है। तो टेंटेटिव हो सकती है डेट, यहाँ पर कुछ हो सकता है कि चेंजेस आए, इसलिए इन्होंने ब्रैकेट में यहाँ पे टेंटेटिव लिखा है। बट यहाँ पर देखिए काफ़ी टाइम मिल चुका है आप लोगों को और यहाँ पर इसलिए आपकी डेट मुझे तो नहीं लगता कि ये लोग बढ़ाएंगे आपकी। हाँ, हो सकता है कि पेपर जो वन आपका होने वाला है आपका टू थाउजेंड ट्वेंटी वालों का, उनका बढ़ सकता है, पर यहाँ पर ये जो डेट्स आई हैं आगे टेंटेटिवली लिखा है, बट आपको ट्वेंटी वन के अकॉर्डिंग ही प्रिपेयर होना है। तो ये चीज़ें थी और ये अपडेट अभी एसएससी की तरफ से हाल ही में आई है। एंड माफ़ी चाहूँगा कि अर्जेंट में मुझे ऐसा वीडियो बनाना पड़ रहा है, ज़्यादा टाइम नहीं दे पा रहा हूँ क्योंकि ट्रैवल कर रहा था। तो यहाँ पर देखिए बाकी चीज़ें इन्होंने लिखी है कि आप अपने जो marks of the candidate qualified और नॉन क्वालिफाइड वाले अपलोड हो जाएंगे, आठ मार्च को होंगे वेबसाइट पर, ठीक है। और उसके बाद आठ मार्च से आप अट्ठाईस मार्च के बीच में वो मार्क्स आप लोग देख सकेंगे रजिस्ट्रेशन नंबर और रजिस्ट्रेशन पासवर्ड से। अब कुछ भी चीज़ें हैं, representation receive from the candidate, जब जो टेन, अब आंसर की की बात कर लेते हैं तो answer key have been carefully examined and answer key have been modified where is necessary. तो जो फाइनल आंसर की भी आपकी आने वाली है वो भी आपकी आठ मार्च को आएगी, तो थोड़ा सा उसके लिए वेट करना पड़ेगा दोनों चीज़ों के लिए। बाकी चीज़ें हैं, कट ऑफ आपके सामने ये रहे Cutoff Marks. अब आप लोग रेडी हो जाइए देखिए, और वहाँ पर जो आपकी डेट दी है उसी के अकॉर्डिंग आप लोग प्रिपरेशन कर लीजिएगा। यहाँ पे हाल ही में इसके पहले मैं एक वीडियो डालने वाला था, मुझे वो स्टॉप करना पड़ा, वो, वो हालांकि मैंने पहले ही बना लिया था, बट यहाँ पर आपका रिजल्ट अब आ चुका है। तो यहाँ पर रिजल्ट की रही ये रही बात, और बाकी जो चीज़ें हैं वो वीडियो को मॉडिफाई करके थोड़ा सा चेंज करके आपको पेपर टू के लिए कुछ बताना था वो बता दूंगा, सॉरी पेपर वन के लिए जो टू थाउजेंड ट्वेंटी वालों का होने वाला है वो बता दूंगा। तो यही चीज़ें हैं आपके, और कैंडिडेट्स आपके सामने देखिए फोर सेवन फाइव जीरो आपके सिविल के हैं और नाइन थर्टी वन आपके इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल वाले हैं, तो काफ़ी कम लोग यहाँ पर मेंस देने जाएंगे। और ऐसा तो एसएससी हर बार करता है कि कितने टाइम्स ऑफ वैकेंसी ये लोग बुलाते हैं वो फिक्स नहीं रहता है। हर बार कभी 2.5 टाइम्स ले लेगा, कभी 3 टाइम, कभी 4 टाइम, कभी 5 टाइम, कभी 2 टाइम। तो 2 times of the number of vacancies कितने भी मल्टीपल पे ये अपने कैंडिडेट्स ले लेता है, इस पर कोई फिक्स इनका कोई निर्धारित चीज़ें नहीं है। खैर इससे ज़्यादा हम जो भी है बातें आगे डिस्कस करेंगे। फिलहाल अभी मुझे यही अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करनी थी एंड शेयर कर दीजिए सारे फ्रेंड्स को कि Cutoff Marks आ चुके हैं। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे इसी जगह पर आपकी अपनी फैमिली में। जब तक के लिए चलता हूँ, विदा लेता हूँ आप सभी लोगों से। जय हिंद, वंदे मातरम।